नमस्कार मित्रों, होई माता को स्थापित करने और बायना निकालने की वीडियो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने होई माता की फ़ोटो रख ली है और साथ में गेहूँ की ढेरी बना लेंगे हम। उसके ऊपर होई माता और दो गढ़ रखेंगे। दो गढ़ मतलब दो जो कलश होते हैं उनको हम स्थापित करेंगे गेहूँ के ऊपर। तो ये बीच में जगह बना दी है मैंने और साइडों में ये गेहूँ आ जाएगी। देखिए हमारे यहाँ दोनों दोगड़ में जल भरा जाता है, तो मैं दोनों घड़ों में जल भर के और होई माता की स्थापना कर रही हूँ। नीचे मैंने गेहूँ के दाने रख दिए हैं और चारों तरफ इसको गेहूँ को कर दिया है और साइड में होई माता रखी है ताकि जोत हम अच्छे से लगा पाएँ, अच्छे से पूजा कर पाएँ। इसी के सामने हमारे यहाँ दिवाली सजाई जाती है। तो अब ये देखिए मैंने पांच सिंघाड़े रखे हैं इसके ऊपर। कोई भी हरा फ्रूट रख सकते हैं, तो हमारे यहाँ सिंघाड़े रखे जाते हैं, वही मैंने रखे हैं। अब हम सात्विक बनाएंगे सिंदूर से, दोनों दोगड़ के ऊपर एक एक सात्विक बना लेंगे अच्छे से। तो इस तरह से हमारे यहाँ पूजा होती है। अगर फ्रेंड्स हम आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, कमेंट भी करें, लाइक भी करें। होई माता की सभी तरह की जानकारी भी आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। आप तिलक कर देंगे होई माता को, खुद को भी तिलक करें। बच्चे बैठे हैं अगर आपके साथ तो बच्चों को भी तिलक कर दीजिए। इसके बाद थोड़े थोड़े से अक्षत हम चढ़ा देंगे सब पर। अब हम शो माता की माला लेंगे। देखिए मेरी माला है तो इसमें मैंने काफ़ी सारे मोती डलवाए हुए हैं क्योंकि मदर इन लॉ की भी इसी के अंदर है। तो इसमें हम पीछे से गांठ लगा के थोड़ा इस तरह से करेंगे ताकि दोगड़ के ऊपर माला अच्छे से पहना पाएँ। अब ये देखिए मैंने बायने का भी सारा सामान ले लिया है, हलवा, पूरी, फ्रूट, मट्ठे। अब एक पूरी और हलवे का मैं कोई माता को भोग लगा दूंगी। फ्रूट चढ़ा देंगे हम माता को, जो भी हमने बायने में फ्रूट निकालने हैं वो एक बार चढ़ा के फिर बायने में रख लेंगे। और अपने से बड़ों को हम ये बायना देते हैं, चाहे सास, ननद या अपने से कोई भी बड़ा है उसको ये सारा सामान हमने निकाल कर देना है बायने। अब मैं सबके ऊपर मोली बांध दूंगी, दोनों दोगड़ के ऊपर, और माता को भी मोली का हार पहना देंगे। थोड़ी थोड़ी मोली के टुकड़े हम सभी जगह।
अब हम देसी घी का एक दीपक होई माता के सामने लगाएंगे और पूजा करेंगे। दीपक देसी घी का ही लगाना है और गोल बत्ती का दीपक होई माता के सामने लगाया जाता है। और अब मूली का धागा मैं अपने हाथ पे भी बांध लूँगी और बच्चों के हाथ पे भी, उन्हें भी तिलक मैंने लगा दिया है और मूली का धागा बांध दिया है। अब इसके बाद बाना मिनस देंगे। अब जो हमने ये जल का लोटा लिया हुआ था, इसको तीन बार थोड़ा सा जल हाथ में लेकर बाना मिनस देंगे और माता को हाथ जोड़कर अगर कोई भी गलती होगी है उसके लिए क्षमा याचना करेंगी और जोत बत्ती को लगा के सात दाने गेहूं के लेके धोख मार लेंगे। इस प्रकार होई माता की पूजा और बायना निकाला जाता है। मित्रों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक एंड कमेंट भी करें। कमेंट बॉक्स में।